मन के सवाल में आज का प्रश्ण राधा जी का नोईड़ा से है प्रश्ण बहुत ही दुखद है अर्थाथ प्रश्ण को सुनने के बाद सभी का हिर्दय दुख से भर जाएगा पहले राधा जी के हम प्रश्ण को सुन लेते हैं फिर उत्तर की आत्रा पर चलेंगे पढ़नाम गुरु जी मैं राधा नौईड़ा से बोल रही हूँ मैंने आपको मेसेज किया था मेरे एक सवाल है कि कर्म और ग्रह का क्या रोल रहता है कोई कहता है कर्म खराब करो ने से ये आपको दुख मिलता है और कोई कहता है कि आपके ग्रह दोश है इसलिए ही होता है मेरा 24 साल का बेटा तीन सटेंबर को इसका इसकी देथ हो गई थी और बाए बर्थ उसको पॉल्म थी हाट की टॉफ था उसको तो उसके पहले दो अपरेशन हुए ही थर्ड अपरेशन था जिसने भी उसकी पत्री किषिए ही आई एठी गया उसकी जब गचिह है सबने अगा कि करम का दोश ही कर норм कशन ऊपड है करम की वज़ा है मुझे समझ में निया रह कि रह दोश है मेरे करम का फल है या उसके करम का ऊपल है हमें जहीं कि मेरा बेटा भी कुछ श्र्मन कमार की तरह हमे 죄송 t going to 1 ए, पह मा मा की आस्था पर मुझे आस्था है, देवी मा को पूझना, लड़ू को पाल की सेवा करना, यहां तक कि जब वो ऑपरेशन धेटर में भी गया, तो भी वहां से जैकारा लगाता गया, मेरे साथ वैशनी देवी जाना, हर चीज में, कहते हैं सब को खूश रखना, रिष्टे जोड़ना, सब के लिए खड़े रहना, एक जीवित आत्मा जिसे कहते हैं, कि हस्ता खेलता बच्चा बिल्कुल, तो यह मेरे एक दुविदा है, मेरे कर्मों का दोश है, यह मेरे ग्रह दोश है, किरपा में को समाधान बताएं, मैं आपके हर मन के सवाल देखती हूं, मैं आपकी सब चीजे देखके मुझे बहुत शांती निलती है, बस प्लीज गुरुजी, मेरे इस दुविदा को भी उत्तर दीजिए, मुझे को समाधान दीजिए, परणाम गुरुजी, जानते हैं, गुरुजी, इतना समय आपके पास नहीं कि आप एक एक जनों की बात सुन स की, सबको एक ही ग्यान मिला, परणतो आप से बात करके, आपके बात सुनके, मन को शांती मिली, मैं यह उमीद नहीं कर दी कि अब मेरा प्रशन उठे का यह प्रशन का जवाब मिलेगा, उसके लिए भी नहीं, मगर आप से बात करके, अपने दिल की बात कहके, मुझे बहु मुझे लगता है, किसी ने कहानी मुझे सथि, आज वो सबकीन便 बनी है, कि दो ग्वालिन थी, एक ग्वालिन को मख से मखहता है, तो उसको ब्हगाया, दूसी ग्वालिन शुको धंड़ा, तो उसके कमर की हड़ी टूड़ गई, वो कुटा ब्रहमा रहिमा झे पास गया, ब ब्रहमा जी उसे बोला कि मुझे उसने ऐसे मारा उब्री हटी टूड़ गई, तो ब्रहमा जीने उसे का, तुम उनके घर में बेटे का जनल लोगे, और पूरी सुक्स हुए था, सब कुछ उनसे सेवा करवाओगे, प्राप करोगे, सब कुछ करवाओगे, लेकिन जब तुम हरा करने का वक्त आएगा, तुम उनकी कमर की हड़ी तोड़ की चले जाओगे, वही सा मेरे साथ हुआ, मेरे अगु बेटा, गुरुजी इस दुनिय गुरुजी मुझे जवाब नहीं चाहिए, लेकिन आपसे मन की बात कहा के मौँ शायती मिल रही है, एक तसलिश यारी कि शायद कोई है, जिससे मैं अपनी मन की बात कहे पा रही हूँ, जो सुन रहा है मेरे मन की बात, मुझे पता है कि आपके पास इतना समय ही जिए कि एक गुरुजी, बस समझ नहीं आ रहा है, ऐसा क्यों मेरे साथ है, मैं शक्ति क्यों पास आपको, बात राने क्यों पास आपको, माने कभी मेरे जूलें खाली ने की, जब मैंने जो चाह माने मुझे दिया, मैं उसको अपना मैका ही बोलती हूँ, मैं वैशन मा को, उनका नवास है, शायद जो भी किया होगा, माने कुछ सोच के किया होगा, भविश्य में शायद कुछ भलाई ही होगी, कुछ होगा, लेकि वर्तफान बहुत कश्दा है कि गुरुजी, जेलना बहुत मुश्किल लग रहा है, कभी कभी मन करता है, बहुत बेटे के पास चली जाओ, हिम् मेरे सवाल का कुछ नहीं होगा, सब का सुन लिया, सब का जाओ लिया, अपने कर्मों का फल है, सोच्दियों, अब करम सुधालू तक ही, अब बुड़ा पकर्षदा ही ना हो, जी मन के आगे करम खराब ना हो, मेरा बेटा जहां भी हो, सुखी हो, पढ़ना अब गुरुज राधा जी सबसे पहले तो मैं यही कहूंगा, कि आपका जो दुख है, उसके लिए किसी भी प्रकार के सहनुभूती के, किसी शब्द को मैं नहीं कह पाऊंगा, क्योंकि सारे शब्द छोटे पड़ जाएंगे, सारी बात छोटी पड़ जाएगी, आपका दुख इतना बड है, तो इस दुख के निवारण के लिए कुछ कहा तो जा नहीं सकता, किन्तु हाँ, इस पर कुछ दूर आगे यात्रा जरूर की जा सकती है, जो आपके मन में कुछ बातें इस समय उभर कर आ रही हैं, कि कर्म दोश है या ग्रही दोश, इस बात को लेके, तो जहां तक ग्रह दोश की बात बताओं मैं आपको, तो जिस समय महाभारत का युद्ध होने जा रहा था, तब धृत राश्ट्र ने एक से एक बड़े जोत्शी को बुलाया, पिखटा करा सबको और पूछा की बताओ, युद्ध में कौन जीतेगा, ग्रह किसकी और संके कर रहे हैं विजय का, सारे जोत्शियों ने सब कुछ हिसाब किताब लगा लिया, और कहा कि महराज जीत तो कौरव की ही होनी है, ग्रहों की नक्षत्रों की सारी गणना इस और इशारा कर रही है कि पांडव पराजित होंगे और कौरव जीतेंगे, और इस विधान को कोई नहीं बदल सकता, ग्रहों की दशा कुछ ऐसे है, अब महाभारत का युद्ध हुआ, परिनाम आप सभी के सामने कौन जीता, पांडव, तब धिरतराश्र ने सभी को बुलाया और कहा कि आप सब तो कहते थे कि कौरव जीतेंगे, ये आपकी जोतित शास्त्र को क्या हुआ, ये जोटा है जोतित शास्त्र या आप जोटे हैं, कि धन के लोब में आपने हमें गलत मार्ग दर्शन किया, तब उन जोत्शियों ने कहा न हम जोटे हैं, न ग्रहों की इस्थिती जोटी है, कोई भी जोटा नहीं है, लेकिन उनके मध्ये एक ऐसा कर्म योगी आ गया, कि जिसने ग्रहों की सारी स्थितियों को ही ततकाल बदल डाला, अब जब ग्रहों को ही कोई बदल डाले, तब ग्रहें क्या करेंगे, कोई भी कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि वह कर्म योगी इतना उच्च कोटी का था, आप उसकी उच्चता का अनुमान इसी बात से लगा सकते हैं कि जो ग्रहों को भी बदल डाले तो अर्थात कि कौन होगा वो उसके विशह में हम कुछ कह नहीं सकते हमारे पास कोई शब्द नहीं है क्योंकि आज तक ऐसा प्रमाण नहीं है कि ग्रहों को भी कोई बदल डाले लेकिन उसने बदल दिया और वह कृष्ण कृष्ण ने सब कुछ बदल डाला तो बात कहें ग्रहों की तो ठीक है जो जानकर कहते हैं ग्रहों का दोश है वे जानते होंगे लेकिन वास्तविकता कुछ और ही होती है आपने कहा कर्म दोश एक कहानी भी सुनाई इस प्रकार की कहानी बहुत पृतीकर है और सत्य भी है अब प्रशन यह उठता है कि इस दुख से कैसे निजात पाई जाए क्योंकि दुख आपका बहुत घना है और संसार का कोई शास्त्र किसी की सहानुबूती, किसी के दोशवद आपके इस दुख को कम नहीं कर सकते, केवल राम ही इस दुख को कम कर सकते हैं, क्योंकि सभी दुखों का नाश करने वाले राम ही हैं, राम में आप अपने मन को लगाइए, राम जी से ही प्रार्थना कीजिए कि राम जी जो जिवात्मा आपने मेरे पास भेजी थी मेरे पुत्र के रूप में भेजी थी और इतने वर्षों तक रहकर उसने मुझे बहुत सुख दिया आप उसे अपने चरण कमलों में स्थान देजिए और यदि भविश्य में उसे कहीं और किसी के संतान के रूप में जब भी आप जन्म दें तो उसे दीरगायू बनाईएगा प्रभु से ये बारंबार प्रार्थना कीजिए और राम जी आपकी इस प्रार्थना को अवश्य सुनेंगे निश्चित रूप से आप देखिए एक बात पर द्रिष्टी डालिए आपने अभी स्वयम कहा कि आपका पुत्र शर्वन कुमार था अर्थार कितने उच्च चेतना की जीवात्मा को परमात्मा ने आपके घर पेजा ऐसा भी तो हो सकता था कि आपका पुत्र ऐसा होता कि आप इतने वर्षों तक दुख जेलती रहती दुख में रहती कि वह बुरी संगत में है मेरी परवा नहीं करता चिंता नहीं करता और तब उसको यह स्थिती प्राप्त होती आप सोचिए उस पहलो में क्या होता तब आपका दुख तो हजार गुना बड़ा हो जाता हजार गुना कि भगवान ने आपको संतान भी थी और वह संतान ऐसी कि जो हमेशा आपको सताती है दुख देती है लेकिन राम जी ने आपके घर में इतनी देवताओं के घर से आत्मा भेजी जिसने आपके आपको गंगा इसनान नहीं कराया है ऐसा समझ लिजी कि पुत्र के रूप में गंगा स्वेम आपके घर भैर रही थे और श्रवन कुमार होना किसी पुत्र का कोई साधरन बात है क्या निश्चित रूप से आपका जो पुत्र रहा होगा वे शरवन कुमार की ही आत्मा रही होगी जो आपके घर में आई अन्ने कोई हो नहीं सकते जैसा आपने बताया उसके अनुसार तो स्वेम शरवन कुमार ही आपके घर में अवतरित हुए और अब शर्वण कुमार को रामजी ने अपने पास बुला लिया है किसी और के यहां सुख देने के लिए आपके पास जितनी यात्रा की उसके लिए रामजी के प्रतिय भार प्रकट कीजिए धन्यवाद प्रकट कीजिए और भारम बार यही प्रार्टना कीजिए कि जो भी कुछ पुन्ने आपने अर्जित किये हैं वे आपकी उस संतान को परमात्मा दे दे और वे देंगे, निश्चित रूप से देंगे क्योंकि अगर राम जी ने उस श्रवन कुमार की आत्मा को आपके यहां की लिए चुना था तो इसमें भी कोई संदे नहीं कि आपके बहुत पुन्ने रहे हैं अथा पुन्ने रहे हैं उन पुन्ने का कोई हिसाब किताब नहीं था अने था, रामजी खाहां किसी को ऐसा पुत्र देते हैं विरले ही होते हैं, विरले जो ऐसी संतान खुपाते हैं तो मैं भी अपनी तरफ से रामजी से ये विन्रती कर रहा हूँ आपके पुत्र के लिए कि राम जी उस पर अपनी क्रपा द्रिश्टी बनाए रखें और उसे जहां भी भेजें अब दीर गायों बनाकर भेजें और यह हुगा भी राम भली करें क्ला कर्या हुगा टाल